अब हम देखते हैं परीक्षा सर्ग। अब तो सबरी की दिनचर्या में बदलाव आ गया था। अब दिनचर्या मानो उसके लिए भक्त शिरोमणि उसे बना दिया। उसने गुरु की सेवा को ही अपना दिन अपनी दिनचर्या बना दिया। अब सबरी तुलसी बन चुकी थी। शबरी ने इस विराट और ऊर्ध्वगामी व्यक्ति का परिचय केवल मतंग ऋषि को ही था, लेकिन शबरी के इस बढ़ते हुए तेज को आश्रम के अन्य अंतेवासी सह नहीं पाए। आश्रमवासियों ने शबरी का जीना हराम कर दिया। किसी ने तो कहा कि मतंग ऋषि अपना रास्ता भूल गए, आश्रम में उन्हें मैला कर दिया है। यह कैसा अनाचार है कि एक महात्मा ने शूद्रा को अपने घर में स्थान दिया है। आश्रम के सभी साधु संत ने आखिर यह निर्णय किया कि मतंग ऋषि और शबरी को समाज का निर्णय स्वीकार करना ही होगा, वरना उन दोनों का बहिष्कार किया जाएगा। मतंग ऋषि ने जब यह सुना तो वे मन ही मन बड़े खिन्न हुए। वे साधुओं पर तरस खाने लगे कि ये लोग धर्म के सही मार्ग को कब समझेंगे। मतंग ऋषि कहने लगे कि जो साधु समाज अपने को श्रेष्ठ समझता है वह उनका अपना दंभ है। जिस सबरी की का जीवन सात्विक बन चुका है वह आर्य नहीं तो क्या है। पंपासर वासियों का आ, वे आ, को संबोधित करते कहते हैं कि तुम पिछड़े हो। सबरी ने इस सरोवर की जल दूषित कर नहीं की, लेकिन इस सबरी इस सबरी के चरण स्पर्श ने इसे करने वाली दुर्वा से पूछो कि वे कित किसकी माला जपती है।
यहाँ परीक्षा सर्ग भी आता है जिसमें शबरी की परीक्षा होती है। इस पश्चात दर्शन सर्ग आता है जिसमें शबरी के लिए अभी भी लोगों के मन में क्रोध थे रहा और वे लोग दूर उसकी दूर उसकी निंदा करते थे। इसी बीच सीताहरण का समाचार सब लोगों को मालूम होने पर राम उस वन में भी आ चुके हैं, यह पता मतंग ऋषि को लग जाता है और उन्हें लगता है कि भगवान इस आश्रम में आकर शबरी को अपनी शरण में अवश्य लेंगे। कुटी से बाहर कोलाहल सुनाई पड़ता है। थोड़ी ही देर में लोगों से घिरे हुए रहते हैं। आकर उनके चरणों में शीश नुमाया नमाया। शबरी अपनी कुटी में प्रभु के ध्यान में डूबी हुई है। राम ने बतलाया कि पंपासर में आपका आश्रम सुना मिला। सारी बातें जानकर बड़ा दुख हुआ। मतंग जैसे महान ऋषि के बारे में मूर्खों ने यह कैसा प्रमाद फैला दिया है। मैं शबरी की तपस्या की कहानी सुनकर यहाँ आया हूँ। उनकी कहानी सुनकर आ, सारी मानवता कृतार्थ हो जाएगी। भीड़ को चीरती चीरती हुई वह अपने गुरु के पास पहुँची। वह पूजा का प्रसाद लाई। प्रसाद के रूप में केवल जंगली बेर थे जिसे सबरी ने गुरु के चरणों में रख दिया। तभी सबरी का तपस्या सॉरी त्याग भाग भगवान राम की ओर गया। वह तुरंत प्रभु को पहचान गई कि राम लक्ष्मण दोनों के दर्शन देने आए हैं। आनंद से उन, उनका मन प्रफुल्लित पुलकित हो गया। सबरी किंग कर्तव्य मुठ सी हो गई और प्रभु को कहाँ बैठाए और कहाँ खिलाए। अत्यंत संकोच के साथ सबरी ने एक एक बेर चक्कर भगवान को दिए। भक्ति के भूखे भगवान ने अत्यंत प्रेम से उसके झूठे बेर खाए। इसे देखकर वहाँ उपस्थित जनसमूह चकित रह गया। तब भगवान ने सब लोगों को संबोधित कर कहा कि शबरी जगमाता है, आज मैं भी पवित्र हो गया। सती सबरी इस त्रेता में धन्य है। सबरी ने प्रभु से निवेदन किया कि अब मैं प्रभु का वियोग नहीं सह, सहन कर सकती। तभी उसमें योग अग्नि की ज्वाला सुलग उठी और उसके मुँह पर दिव्य तेज झलकने लगा। लोग चकित होकर इसे देखते रहे और यहाँ यह खंड काव्य समाप्त होता है।